विपक्ष के नेता मुकेश अग्निहोत्री ने कहा कि सरकार सदन में विपक्ष की आवाज को दबाना चाहती है, इसलिए एक तरफा कार्रवाई की गई है। इस सारे प्रकरण के लिए विपक्ष को नहीं बल्कि मुख्यमंत्री को राज्यपाल से माफी मांगनी चाहिए। अग्निहोत्री ने कहा कि सदन को चलाना सरकार की जिम्मेदारी होती है, लेकिन वर्तमान भाजपा सरकार अपनी जिम्मेदारी से भाग रही है। मुख्यमंत्री राज्यपाल की आड़ लेकर ज्वलंत मुद्दों पर चर्चा से बचना चाहते हैं और जो सरकार के विरुद्ध बोलता है उस पर वर्तमान सरकार देशद्रोह के मुकदमे दायर कर देती है। उन्होंने कहा कि यदि सरकार सदन में विपक्ष को अपनी बात नहीं रखने देंगे तो वे जनता के दरबार में अपनी बात रखेंगे। भाजपा का लोकतंत्र में विश्वास नहीं है, इसलिए इस प्रकार का षड्यंत्र रचा गया।
सदन का संचालन करना सरकार का जिम्मा है, सदन चलाना सरकार का जिम्मा होता है हमेशा से क्या कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में अगर सरकार नहीं चाहती है तो उसमें विपक्ष क्या कर सकता है। यहाँ जो है सरकार सरकार की इंटेंशन जो है वो हाउस चलाने की नहीं है।
मुख्यमंत्री को क्यों लग रहा है सर कि आप जो है नुकसान पहुंचाना चाह रहे थे राज्यपाल को और अंदर अगर आपको बहाल किया जाता है तो अंदर जो है।
मुख्य ऐसा है कि मुख्यमंत्री राज्यपाल की आड़ लेने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि दिखाने के लिए कुछ है नहीं उपलब्धियाँ और ज्वलंत मुद्दों पे जवाब नहीं है कोई, तो इसलिए जो है वो जो है गवर्नर की आड़ ले रहे हैं। आप बताएँ कि गवर्नर गवर्नर को तो किसी ने टच ही नहीं किया, किसी ने टच नहीं किया। उल्टा जहाँ हम प्रदर्शन कर रहे थे वहाँ पूरी सरकार आके घुस गई, मुख्यमंत्री, मंत्री और डिप्टी स्पीकर और पुलिस आके उन्होंने हमें धक्के दिए हैं। मुख्यमंत्री के माफ़ी की बात करते हैं, chief minister chief minister should apologise. मुख्यमंत्री को माफ़ी मांगनी चाहिए विपक्ष से कि मैं पहला मुख्यमंत्री हूँ जिसने जो है विपक्ष को धक्के दिलवाए। जिनका डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है वो सारे देशद्रोही हैं, वो सारे राष्ट्रद्रोही हैं। ये तो एक फैक्ट का है जो ये इन्होंने तय तय कर रखा है। लोकतंत्र में असहमति का हमेशा गुंजाइश होती है। अब तो फैसले आ गए हैं, सुप्रीम कोर्ट से फैसले आ गए हैं, हाई कोर्ट से फैसले आ गए हैं कि आंदोलन करना, प्रदर्शन करना, बात रखना, ऐसा असहमति जताना, ये लोकतंत्र में किसी भी ढंग से जो है कानूनी तौर पे इस पे कोई बंदिशें नहीं है। अभी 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 सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है।